अभी थोड़ी देर पहले किसी ने मेरे पास Kanpur के गाड़ी एक्सीडेंट की न्यूज़ भेजी और वो पूछ रहे हैं कि सर इसमें सेक्शन कौन कौन सा लगेगा। देखो, चलती गाड़ी में चार बच्चों के सामने दारू के नशे में थ्रीसम करते हुए गाड़ी ठोक दी। अब इसके अंदर मोटा मोटी तीन सेक्शन ऐसे हैं जो लग सकते हैं। पहला सेक्शन 281 भारतीय न्याय संहिता, जिसमें रैश और नेग्लिजेंट ड्राइविंग का जो सज़ा है वो छः महीने तक की है। दूसरा इसमें लग सकता है सेक्शन 324 भारतीय न्याय संहिता, क्योंकि जो प्रॉपर्टी इन्होंने डिस्ट्रॉय की है उस प्रॉपर्टी की वैल्यू बीस हज़ार से ज़्यादा, तो इसमें दो साल की जेल हो सकती है। लेकिन जिस तरह की एक्टिविटी वो दारू के नशे में गाड़ी के अंदर बच्चों के सामने कर रहे हैं, तो उसमें सेक्शन 12 POCSO Act भी लग सकता है, जिसके अंदर तीन साल तक की जेल है। इसके अलावा जो मोटर व्हीकल एक्ट के अंदर इसके चालान होंगे और जो बाकी के सेक्शन लगेंगे वो बिल्कुल अलग है। सबसे बड़ी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ साल पहले कहा था कि रोड पे चलती हुई गाड़ी जो है वो पब्लिक प्लेस कंसिडर की जाएगी। तो पब्लिक प्लेस पे जो इन्होंने ऑब्सीन एक्ट किया है उससे रिलेटेड सेक्शन दो सौ छियानवे भारतीय न्याय संहिता भी इसके ऊपर लग सकता है।